नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। जब सूर्य भगवान धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो इसी दिन को मकर संक्रांति के रूप में मनाया जाता है। संपूर्ण भारत में मकर संक्रांति को बहुत ही हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। वैसे तो इस बार मकर संक्रांति पंद्रह जनवरी को पड़ रही है। हिंदू कैलेंडर के हिसाब से कई लोग कह रहे हैं कि चौदह तारीख को पड़ रही है, परंतु बता दें कि कई बार मकर संक्रांति बारह और तेरह को भी पड़ती है। हिंदू कैलेंडर देखें तो इस बार पंद्रह जनवरी को पड़ रही है। इसी के साथ आपको बता दें कि मकर संक्रांति हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मकर संक्रांति के दिन कुछ ऐसे उपाय होते हैं, यदि उनको कर लिया जाए तो हमारे जीवन की जन्म जन्मांतर की गरीबी खत्म हो जाती है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, मकर संक्रांति के दिन माता लक्ष्मी की पूजा होती है, भगवान विष्णु की पूजा होती है, सूर्य भगवान की पूजा होती है और भगवान शनिदेव की पूजा होती है। sankranti के दिन पतंगे उड़ाई जाती है, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने मकर संक्रांति के दिन ही पतंग उड़ाई थी। उसके पश्चात से ही यह त्योहार मनाया जाता है और पूरे देश में इस त्योहार को मनाया जाता है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के हिसाब से भगवान विष्णु ने संपूर्ण असुरों का संहार कर दिया था। संपूर्ण असुरों का अंत करके उनके सिर को मंदार पर्वत में दबा दिया था और युद्ध की समाप्ति की घोषणा की थी। जो बताई गई है वह है पवित्र गंगा नदी को लेकर के। जैसा कि आपको पता ही है कि गंगा को मां की संज्ञा दी गई है। माना जाता है कि मकर संक्रांति के दिन ही गंगा मैया धरती पर अवतरित हुई थी। मतलब कुल मिला के समझ लीजिए कि मकर संक्रांति का दिन बहुत ही पवित्र दिन है, बहुत ही शुभकारी दिन है और बहुत ही कल्याणकारी दिन माना जाता है। इसलिए दोस्तों, आपको हिंदू पुराणों के बारे में एक एक जानकारी अवश्य होनी चाहिए, ध्यान दीजिएगा। मकर संक्रांति का दिन एक ऐसा दिन होता है जिस दिन भगवान विष्णु की माता लक्ष्मी की पूजा आराधना की जाती है, क्योंकि मकर संक्रांति का दिन एक ऐसा दिन होता है जिस दिन यदि आप सही समय पर पूजा पाठ उपाय कर लेते हैं तो आप एक साथ सूर्य भगवान, शनिदेव, माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु को प्रसन्न कर सकते हैं। इससे आपके जीवन की जन्म जन्मांतर की गरीबी हमेशा हमेशा के लिए चली जाएगी। आपके जीवन से कष्ट हमेशा के लिए चला जाएगा, दुख हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, आपका दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। इसलिए दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु का आपको आशीर्वाद मिले तो कमेंट बॉक्स में सबसे पहले लिख दीजिए माता लक्ष्मी की जय। दोस्तों, मकर संक्रांति के बारे में हमने आपको कुछ साधारण सी बातें बता दी जो आपको जाननी जरूरी थी। अब जो आपको हम जानकारी देने जा रहे हैं वो ऐसी जानकारी है जो आपके जीवन को बदल करके रख देगी। अब मान लीजिए आपके पास पैसा आता है परंतु पैसा टिकता नहीं है। दूसरी तरफ आप थक चुके हैं मेहनत कर कर के, परंतु आपको उसका फल नहीं मिल पा रहा है। आप प्रतिदिन मेहनत करते हैं परंतु आपका काम होते होते रह जाता है, तो आप यह मान के चलिए आपके पीछे दुर्भाग्य पड़ा हुआ है। एक बात और जान लीजिए दोस्तों, संपूर्ण दुनिया ज्योतिष शास्त्र पर टिकी हुई है, जिसकी वजह है जब आपके ग्रहों की चाल आपके लिए अच्छी होगी तब आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा। जब आपके ग्रहों की चाल आपके खिलाफ खड़ी होगी तब आपके साथ सब कुछ बुरा होगा। साथ ही साथ शनिदेव दृष्टि यदि आपके लिए अच्छी है तो मान के चलिए आपका राहु केतु भी अच्छा हो जाएगा, आपके राहु की चाल भी आपके लिए अच्छी हो जाएंगी। माता लक्ष्मी का यदि आपको आशीर्वाद मिल गया तो आपके घर में धन आना चालू हो जाएगा। यदि भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिल गया तब तो मान लीजिए आपके जीवन में कष्ट आ ही नहीं सकता। इसलिए दोस्तों, आपको जो हम क्रिया बताने जा रहे हैं वह आपको बताई जाएगी पंद्रह जनवरी के हिसाब से, क्योंकि हिंदू पुराणों और ग्रंथों के हिसाब से देखें तो पंद्रह को पड़ने वाली मकर संक्रांति बहुत शुभ और कल्याणकारी है। इस दिन की गई साधना आपके जीवन की गरीबी, परेशानी, कष्ट को खत्म कर सकती है। तो बस आपको यह करना है कि मकर संक्रांति के दिन हल्की सी पूजा कुछ वृक्षों के सामने जाकर कर लेनी है। उसके पश्चात उन वृक्षों को छोड़ करके वापस अपने घर पर चले आना है। इससे आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, दरिद्रता हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन का आगमन शुरू हो जाएगा। धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे, आपके बंद किस्मत ताले को चाबी लग जाएगी। तो आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिले, भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिले और अन्य देवी देवताओं का आशीर्वाद मिले? चलिए एक एक करके आपको बताते हैं। सबसे पहला जो पेड़ है जिसे आपको मकर संक्रांति के दिन यानी पंद्रह जनवरी को छू करके आना है तो वह है पीपल का पेड़। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पीपल का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जिसकी यदि हल्की सी साधना की जाए तो आपको विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी का सुबह के वक्त बहुत ध्यान दीजिएगा। दोस्तों, पंद्रह जनवरी को सुबह के वक्त पीपल के पेड़ के पास आपको जाना है, वहां पर एक लोटा जल अर्पित करना है, उसको प्रणाम करना है, पेड़ को छूना है और अपनी मनोकामना बोल देनी है। इतना करने भर से आपको भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त हो जाएगा। मान के चलिए आपका दुर्भाग्य जो है वो तो एक तरह से खत्म ही हो जाएगा।
भगवान विष्णु के आशीर्वाद से आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी। दूसरी तरफ भगवान विष्णु का आशीर्वाद रक्त होने से आपके जीवन में जो कष्ट आ रहे हैं वो अपने आप हटना चालू हो जाएंगे। अब आपको शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के पास जाना है, एक घी का दीपक जलाना है। घी का दीपक जलाकर आपको अपनी मनोकामना बोलनी है। पीपल के पेड़ को बिना छुए केवल घी का दीपक जलाना है। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी को अपनी जो भी मनोकामना है वह बोलनी है और अपने घर वापस चले आना है। पंद्रह जनवरी मकर संक्रांति के दिन यह क्रिया करने से मान के चलिए आज कई तरीके के कष्ट खत्म हो सकते हैं। इसलिए पीपल के पेड़ के नीचे यदि यह क्रिया आप पंद्रह जनवरी को करते हैं तो मान के चलिए आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। दूसरी क्रिया जो आपको करनी है वो भगवान शंकर के लिए करनी है। दोस्तों, वैसे तो शनिवार का दिन शनि देव को समर्पित होता है, परंतु शनि देव शंकर भगवान को अपना गुरु मानते हैं। मतलब आपने यदि शंकर भगवान की हल्की सी भी पूजा कर ली, कोई साधना कर ली, मान लीजिए शनि भगवान का भी आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा। आपको बस एक सरल सा उपाय करना है। सुबह के वक्त आपको बेलपत्र के पेड़ के नीचे जाकर एक लोटा जल अर्पित कर देना है। एक हजार एक बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर लेना है और घर पर वापस चले आना है। इतना करने भर से आपके जीवन में कई कल्याणकारी और शुभकारी समय आएंगे। भौतिक सुखों की आपको प्राप्ति होगी। भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिलेगा। यदि आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिले तो तुरंत ही कमेंट में लिख दे हर हर महादेव। तीसरा पेड़ जिसको आपको छूना है और वहां पर परिक्रमा करनी है वह है अशोक का पेड़। दोस्तों, अशोक का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जिस पर व्यक्ति के नौ ग्रहों का वास होता है। एक बात सुन लीजिए, अशोक पेड़ पर मान के चलिए ब्रह्मांड की सर्वशक्तिशाली शक्तियां वास करने आती है, जिसका मतलब यह है कि अशोक के पेड़ को आपको शनिवार के दिन जाकर के छूना है, इसकी सात बार परिक्रमा करनी है। हो सके तो एक लोटा जल भर लीजिए। यदि आपके अंदर क्षमता है तो लोटे में पूरा दूध भर के चले जाइए। दूध कच्चा होना चाहिए, उसमें हल्दी मिला लीजिएगा और वह दूध चढ़ाने के पश्चात ही, अर्पित करने के पश्चात ही अशोक के पेड़ की सात परिक्रमा लगानी है और वापस घर आ जाइएगा। इतना करने भर से मान के चलिए आपके नौकर आपका साथ देंगे। मान के चलिए आपके खिलाफ जो हो गए थे, आपके खिलाफ खड़े हो गए थे, वह आपका साथ देना चालू कर देंगे। आपके जीवन से परेशानियां हमेशा हमेशा के लिए चली जाएंगी। अभी तक हमने आपको वो बातें बताई है दोस्तों जो हिंदू पुराणों के हिसाब से है, वो जानकारी है जो आपके जीवन में बदलाव ला सकती है। इसलिए आप हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हिंदू पुराणों की हर जानकारी आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी।
अब आखिरी पेड़ जो आपको छू करके आना है दोस्तों, वह एक ऐसा पेड़ है जिसको यदि आप छू लेते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन से परेशानियां चली जाएंगी, आपके घर पर सुख समृद्धि आएगी। वो है शमी का पौधा। इसे आपको शाम के वक्त केवल छूना है। शनि का पेड़ नहीं होता है, ये पौधा होता है। आपको इसे केवल छूना है और घर वापस आना है। किंतु इस समय यदि इसके सामने पूजा आराधना की जाए तो वो कैसी होगी, हम आपको बता देते हैं। देखिए, आपको करना यह है कि शाम के वक्त किसी भी शनि देव के मंदिर जाना है, वहां पर एक घी का दीपक जला देना है। सात बार मन ही मन में आपको शनि चालीसा का पाठ कर लेना है। पंद्रह जनवरी को यह क्रिया करनी है। फिर आपको जहां शमी का पौधा लगा हो या किसी के घर में भी शमी का पौधा लगा हो तो बहुत है, आप वहां पर जाकर शमी के पौधे को छू लीजिए और अपनी मनोकामना बोल दीजिए। शमी का पौधा ही एक ऐसा पौधा होता है जिस पर शनि महाराज का वास होता है। इस पौधे के गमले को यदि आप छू करके घर वापस आ जाते हैं तो मान के चलिए आपके राहु केतु आपका साथ देना चालू कर देंगे, आपके नौ ग्रह आपके साथ हो जाएंगे, आपका दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। मान लीजिए आप दुश्मन आपके पीछे खड़े थे, आपके दुश्मन आपको हानि पहुंचाना चाहते थे, तो वो आपका एक बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, आज की जानकारी आपके जीवन को बदल करके रख सकती है, इसको नजरअंदाज मत कीजिएगा, बस इतना ध्यान दीजिएगा। यदि आप चौदह जनवरी को यह उपाय करने जा रहे हैं, मान लीजिए सारे वृक्षों को छू आ रहे हैं, तो इसमें बस पीपल के पेड़ को मत छूइएगा, क्योंकि माना जाता है कि कभी भी रविवार के दिन तुलसी के पौधे को और पीपल के पेड़ को नहीं छूना बहुत अशुभ होता है। यह आपके जीवन में परेशानियां ला सकता है, इसलिए रविवार के दिन पीपल के पेड़ को ना छुएगा। बाकी वृक्षों को आप छू सकते हैं और पौधों को छू सकते हैं, किंतु रविवार के दिन कभी भी पीपल के पेड़ और तुलसी के पौधे को नहीं छूना चाहिए। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।